इस वीडियो में हम प्रकृति कक्षा 5 कार्यपुस्तिका के दिन 35 और दिन 36 की वर्कशीट का हल देखेंगे। सबसे पहला प्रश्न है हमारा, अपने आसपास रहने वाले किन्हीं तीन परिवारों के सदस्यों के साथ निम्न मुद्दों पर बातचीत करके तालिका में लिखिए। तो आपको अपने परिवार के आसपास रहने वाले तीन परिवारों से बातचीत करनी है और उनसे किन मुद्दों पर बातचीत करनी है, इन मुद्दों पर, यानी इन विषयों को लेकर बातचीत करनी है और जो आंकड़े आपको प्राप्त होंगे उन्हें यहाँ पर तालिका में लिखना है। तो उदाहरण के लिए जैसे मान लीजिए हमने तीन परिवारों से बातचीत की, तो पहला मुद्दा था कितने वर्षों से यहाँ रह रहे हैं। तो हमारा जो परिवार वन है वो तीस वर्षों से रह रहा है, परिवार टू पचास वर्षों से और तीसरा परिवार चालीस वर्षों से रह रहा है। पहले कहाँ रहते थे? तो परिवार एक दूसरे गांव में रहता था, वो कहीं दूर दूसरे गांव में रहता था, और परिवार दो जिस गांव में अब रह रहा है वो इसी के पड़ोसी गांव में पहले रहता था। परिवार तीन ये भी पहले किसी दूसरे गांव में रहता था। आगे परिवार में कितने सदस्य हैं? परिवार एक में छः सदस्य हैं, परिवार दो में पाँच सदस्य हैं और परिवार तीन में चार सदस्य हैं। दस वर्ष पूर्व परिवार में कितने सदस्य थे? तो परिवार एक में दस साल पहले चार सदस्य थे और अब दो सदस्य बढ़े हैं। दूसरे परिवार में भी दस वर्ष पहले चार ही सदस्य थे, यहाँ पर एक सदस्य बढ़ा है। और तीसरे परिवार में दस वर्ष पहले पाँच सदस्य थे, अब यहाँ पर चार सदस्य हैं, तो एक सदस्य यहाँ पर घटा है। आगे देखिए, परिवार में सदस्यों की संख्या में बदलाव के क्या-क्या कारण हैं। परिवार एक में दो सदस्य बढ़े हैं, तो यहाँ पर शादी और नए बच्चे का जन्म होना ये इन दो सदस्यों की वृद्धि का कारण है। परिवार दो में एक सदस्य बढ़ा है, तो इसका क्या कारण है? इसमें शादी हो जाना, इस परिवार में एक सदस्य की वृद्धि हुई है, तो यहाँ पर इसका कारण है शादी हो जाना। आगे परिवार तीन में एक सदस्य कम हो गया है, तो इसका क्या कारण है? तो एक सदस्य की मृत्यु हो जाना इसका कारण है, यहाँ पर एक सदस्य कम हो गया है। अब देखते हैं हम अपने दूसरे प्रश्न को। हमारा दूसरा प्रश्न है, जब आपके दादा दादी नाना नानी छोटे थे तब उनके परिवार में कौन-कौन थे? उनके साथ चर्चा करके उनका परिवार वृक्ष बनाइए। अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले ये हमने एक परिवार का वृक्ष बनाया है। अब हम आपको बताते हैं, मान लीजिए केशव वो लड़का है जो अपने दादा से बात करेगा और पूछेगा कि जब वे छोटे थे तो उनके परिवार में उस समय कौन-कौन थे। तो देखिए केशव है अपने परिवार में, इसके मम्मी पापा हैं रवि और मीरा। इसके मम्मी पापा कौन है? रवि और मीरा। अब जो रवि है तो केशव बात किससे करेगा? मोहित से बात करेगा। मोहित इनके दादा हुए। तो मोहित जो हैं, मोहित की पत्नी प्रीति है, यानी कि केशव की दादी कौन है? प्रीति है। अब हम बात करेंगे मोहित से। तो मोहित मान लीजिए अपने परिवार में उस समय छोटे थे, यानी कि ये मोहित कौन है? ये केशव के दादा हैं। तो जब ये छोटे थे तब इनके परिवार में कौन-कौन था? उनका परिवार का वृक्ष इतना है और आज वर्तमान तक का परिवार का वृक्ष इतना है। तो मोहित जब छोटे थे तो उस समय उनके परिवार में मोहित की बहन कीर्ति भी रहती थी। मोहित तो थे ही और उनकी बहन कीर्ति थी। उसके बाद मोहित के और ये कीर्ति जो है ये दो बहन भाई हैं। इनके मम्मी पापा कौन थे? रमेश और सीमा। रमेश और सीमा मोहित और कीर्ति के मम्मी पापा थे। उसके बाद रमेश जो थे वो अपने, रमेश कौन है? मोहित के ये पापा हैं। अब ये रमेश के मम्मी पापा जो थे वो रामकिशोर और कीर्ति पार्वती थे। रामकिशोर और पार्वती कौन थे? यानी कि मोहित के दादा हैं। मोहित के दादा कौन है? रामकिशोर और पार्वती। जब मोहित छोटे थे तो ये है इनका परिवार का वृक्ष। मोहित और कीर्ति दो भाई बहन थे और मोहित के और कीर्ति के मम्मी पापा रमेश और सीमा हैं और रमेश के मम्मी पापा कौन है? रामकिशोर और पार्वती। यानी कि एक चीज़ समझने की है, रामकिशोर और पार्वती मोहित के क्या हुए? दादा हैं। मोहित के दादा रामकिशोर और दादी पार्वती हैं। तो ये इनका परिवार का वृक्ष है। जब, जब केशव के दादा यानी कि मोहित जब छोटे थे तो इनके परिवार में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः सदस्य इनके परिवार में रहते थे। तो आपको ये ध्यान रखना है। देखिए ये परिवार वृक्ष हमने बनाया है। प्रश्न तीन है हमारा, अपने दादा दादी के साथ चर्चा करके निम्नलिखित चर्चा करके लिखिए कि जब वह छोटे थे तब से अब तक उनके परिवार में क्या-क्या बदलाव हुए हैं और किन कारणों से बदलाव हुए हैं, उन कारणों को लिखिए। तो देखते हैं क्या-क्या बदलाव हुए और किन कारणों से हुए। देखिए उदाहरण के लिए यहाँ पर लिखा गया है, जब, जब वे छोटे थे, जब वे छोटे थे तब उनके परिवार में छः सदस्य थे। उसके बाद उनकी और उनकी दो बहनों और एक भाई की शादी हो गई। शादी होने के बाद क्या हुआ, फिर उनके माता-पिता का देहांत हो गया, फिर उनके इकलौते बेटे की भी शादी हो गई। तो परिवार में बदलाव के कारण क्या हुए हैं? तो प-, परिवार में बदलाव के कारण ये हुए हैं, जब वह छोटे थे तब उनके परिवार में छः दस सदस्य थे। उसके बाद जब उनकी शादी हुई, उनकी शादी हुई तो एक सदस्य बढ़ा, उनकी दो बहनों की शादी हुई तो दो सदस्यों की कमी हुई, फिर उनके भाई की शादी हुई तो फिर से एक सदस्य बढ़ा।
तो यानी कि उनके परिवार में छः सदस्य थे, फिर उनकी बहनों की शादी हुई, दो वो चली गई, फिर इनकी और इनके भाई की शादी हुई तो दो सदस्य वापस आ गए। तो परिवार में अब भी छः सदस्य रहे। उसके बाद क्या हुआ, फिर उनके माता-पिता का देहांत भी हुआ। तो जब माता-पिता का देहांत हुआ फिर दो सदस्य कम हुए और फिर उनके इकलौते बेटे की भी शादी हो गई। तो इकलौते बेटे की शादी हुई, फिर से एक सदस्य आया और उनका फिर एक बेटा और हो गया। तो इस तरह से परिवार में बदलाव हुए। तो यानी कि परिवार में बदलाव का क्या कारण है? परिवार में बदलाव का कारण हुआ शादी होना और परिवार में सदस्य की मृत्यु हो जाना। तो ये दो कारण हुए हैं परिवार में बदलाव के। अब यहाँ पर जगह कम है तो इतना ही लिखा है। अब देखते हैं हम अपने अगले प्रश्न को। किसी भी परिवार में बदलाव के क्या-क्या कारण हो सकते हैं, निम्न तालिका में लिखिए। तो देखिए परिवार में बदलाव के अनेक कारण हो सकते हैं। इधर परिवार का प्रकार है और बदलाव के क्या-क्या कारण हो सकते हैं। एकाकी परिवार, संयुक्त परिवार। देखिए एकाकी परिवार में बदलाव के क्या-क्या कारण हो सकते हैं। परिवार में बच्चों का जन्म या शादी हो जाना। पहले तो एकाकी परिवार था, लेकिन जब बड़े बच्चे हो गए हैं तो उनकी शादी हो जाएगी तो भी परिवार में बदलाव का कारण हो जाएगा। काम के लिए बाहर चले जाना, ये भी परिवार में बदलाव का कारण हो सकता है। किसी सदस्य की मृत्यु हो जाना, ये भी परिवार में बदलाव का कारण हो सकता है। ऐसे ही अगर हम बात करें संयुक्त परिवार की, तो परिवार में नए बच्चे का जन्म हो जाना या शादी हो जाना, ये परिवार में बदलाव का कारण हो सकता है। किसी सदस्य की मृत्यु हो जाना या फिर काम के लिए बाहर चले जाना, या फिर जो संयुक्त परिवार था उसका टूट जाना, या वो परिवार ही टूट गया और वो फिर छोटे-छोटे एकाकी परिवारों में बट गया, तो ये परिवार के बदलाव के कारण हो सकते हैं। अब देखते हैं हम दिवस 36 की वर्कशीट को। आप अपने परिवार के सदस्यों से क्या-क्या सीखते हैं, निम्न तालिका में लिखिए। तो आप अपने परिवार के सदस्यों से क्या-क्या सीखते हैं ये आपको लिखना है। देखिए परिवार के सदस्य इस तरफ हैं और आप क्या-क्या सीखते हैं। जैसे मम्मी है, अब मम्मी से आप वैसे तो बहुत सी बातें सीख सक सीखते हैं, जीवन भर सीखते हैं जब तक आपकी माँ आपके साथ रहती है, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए मम्मी से बच्चा सीख लेता है घर की, अगर वो मम्मी के साथ रहता है तो वो घर की साफ़ सफाई मम्मी करती रहती है, कुछ वो मम्मी से सीख लेता है, घर की साफ़ सफाई करना भी, खाना बनाना भी, और मम्मी से बहुत सारी अच्छी बातें भी बच्चा सीख लेता है। पापा पापा मेहनत करते हैं तो उनसे मेहनत करना, अच्छी आदतें भी उनसे सीख लेते हैं। ऐसे ही बड़े भाई बहन हैं, इनसे मेहनत करना, अच्छी आदतें, समय का सदुपयोग करना, ये बातें उनसे सीखते हैं। छोटे भाई बहन से उनका कल्पना करने का क्या तरीका होता है, वो किस तरह की हरकतें करते हैं, छोटे बच्चे कैसी हरकतें करते हैं, तो वो सब बातें सीख लेते हैं उनसे। चाचा चाची इनसे अच्छी आदतें सीखते हैं, अच्छे विचार सीखते हैं, या इस तरह से और भी बहुत सी बातें जो इनसे सीखी जा सकती हैं, आप लिख लेना। वैसे इतनी बातें लिखी हैं, ये काफ़ी हैं। अब देखते हैं प्रश्न दो को।
जब आपकी मम्मी कुछ दिनों के लिए घर से बाहर चली जाती है तब आप पर कौन-कौन सी जिम्मेदारियां आ जाती हैं। देखिए, अगर संयुक्त परिवार है तो जिम्मेदारियां कम रहेंगी, लेकिन अगर एकाकी परिवार है तो जिम्मेदारियां बढ़ जाती हैं। तो इसमें हो सकता है कि इस तरह की जिम्मेदारियां आ जाएं या कुछ और भी जिम्मेदारियां हो सकती हैं, वो तो परिस्थितियों पर ही निर्भर करता है। लेकिन फिर भी उदाहरण के लिए यहाँ पर लिखा गया है, जैसे मान लीजिए आपकी मम्मी बाहर चली गई है कुछ दिनों के लिए, तो घर के काम करने की जिम्मेदारी किस पर आ जाएगी, जो घर में रहा है। दादा दादी का ध्यान रखने की ये जिम्मेदारी भी किस पर आ सकती है, जो घर में अब सदस्य रह रहा है। तो ये इस तरह की कुछ जिम्मेदारियां आ सकती हैं। तीसरा प्रश्न है, आपको अपने दादा दादी से कौन सी कौन कौन सी बातें सीखने को मिलती हैं। देखिए, उनसे दादा से बहुत सी बातें सीखने को मिल सकती हैं। जैसे दादा हमें अपने जीवन के अनुभवों के बारे में बताते हैं, वह हमें हमारे स्वास्थ्य के प्रति भी जागरूक करते हैं। और दादी से हम क्या सीखते हैं, दादी हमें रोज़ अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनाती हैं, हमें गलत काम करने से रोकती हैं। तो इस तरह की बातें दादी से हम सीख सकते हैं। अब देखते हैं हम अपने अगले प्रश्न को। प्रश्न चार है हमारा, नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। आपके घर में किन किन कार्यों के लिए निर्णय लिए जाते हैं? तो घर में अनेक तरह के कार्यों के लिए निर्णय लिए जा सकते हैं। उदाहरण के लिए यहाँ पर लिखा है हमने, जैसे खेत में फसल बोने के लिए भी कुछ निर्णय लिए जा सकते हैं। घर में किसी कार्यक्रम जैसे शादी, जन्मदिन, कथा आदि के लिए भी निर्णय लिए जा सकते हैं। कोई नई चीज़ खरीदने के लिए भी निर्णय लिए जा सकते हैं। अब देखते हैं हम अपने अगले प्रश्न को। निर्णय लेने में घर के किन किन सदस्यों से सलाह ली जाती है? दादा दादी, मम्मी पापा, चाची चाचा, इनसे अलग अलग रूप में भी और या फिर किसी बड़े काम को करने में तो सामूहिक रूप में भी सलाह ली जा सकती है। तो निर्भर इसी पर करता है। मान लीजिए एकाकी परिवार है तो वहाँ पर मम्मी और पापा ये दोनों ही रहते हैं, तो फिर बच्चों से भी सलाह ली जा सकती है। और मान लीजिए संयुक्त परिवार है तो घर के जो बड़े सदस्य हैं उनसे सलाह ली जा सकती है। ठीक है, निर्भर इसी पर करेगा कि वो एकाकी परिवार है या फिर संयुक्त परिवार है। आपके घर में महत्वपूर्ण कार्यों के लिए निर्णय कौन लेता है? अगर संयुक्त परिवार है, मान लीजिए वहाँ पर दादा जो घर में सबसे बुजुर्ग सदस्य होते हैं, दादाजी हैं, पापा, उनकी सलाह ली जा सकती है। तो वैसे निर्भर इसी बात पर रहेगा। अगर मान लीजिए संयुक्त परिवार है तो घर में जो सबसे बुजुर्ग सदस्य होते हैं वो महत्वपूर्ण कार्यों के लिए महत्वपूर्ण कार्यों के लिए निर्णय लेंगे। और अगर मान लीजिए ऐसा भी संभव है कि वो पापा जी को भी साथ में बिठा करके उनकी सलाह लेकर भी तब निर्णय लें। तो ऐसा निर्भर इसी बात पर होगा कि वो संयुक्त परिवार है या एकाकी परिवार है। फिलहाल आप ऐसा लिख सकते हैं कि आपके घर में महत्वपूर्ण कार्यों के लिए निर्णय कौन लेता है। संयुक्त परिवार है तो वैसे लिख देना आप दादाजी, या फिर आप ये भी लिख सकते हैं दादा और पापा जी दोनों मिलकर निर्णय लेते हैं।
अब देखते हैं हम इसमें अगले प्रश्न को, परिवार के लोग किन किन ज़रूरतों के लिए अलग-अलग सदस्यों पर निर्भर होते हैं। देखिए, घर की ज़रूरतें अलग-अलग होती हैं और सदस्यों की ज़रूरतें भी कुछ एक जैसी होती हैं और कुछ अलग-अलग हो सकती हैं। अगर परिवार में सब मिलजुल कर रह रहे हैं तो परिवार के सदस्यों के थोड़े कार्य भी अलग-अलग हो सकते हैं। किसी को किसी काम की जिम्मेदारी दे दी, किसी दूसरे सदस्य को किसी और काम की जिम्मेदारी दे दी, इससे जिम्मेदारियों को बांटा जा सकता है। तो इस प्रश्न के उत्तर में आपका उत्तर अलग भी हो सकता है, इससे भी अलग हो सकता है। देखिए, जो हमने लिखा है, घर की ज़रूरतों तथा घर के सदस्यों की ज़रूरतों, घर की ज़रूरतें कैसी हो सकती है, जैसे घर है, घर बना है, घर की ज़रूरतें हैं जैसे टूट फूट की मरम्मत हो गई है, लाइट हो गई, पंखा हो गया, इसके अलावा आप खाना बनाते हैं, ईंधन हो गया, तो ये घर की कुछ ज़रूरतें हैं इस तरह की भी। और घर के सदस्यों की भी ज़रूरतें हैं, जैसे मान लीजिए उन्हें भोजन है, शिक्षा है, स्वास्थ्य है, कपड़ा है, तो आदि के लिए उनकी घर के सदस्यों की भी ज़रूरतों और घर की अपनी भी ज़रूरतों के लिए घर के लोग अलग-अलग सदस्यों पर निर्भर करते हैं। तो ज़रूरतें किस तरह की होती हैं घर में, हमने लिखा है जैसे भोजन की, शिक्षा की, स्वास्थ्य की, कपड़ा की, इसके अलावा घर की रंगाई पुताई की, घर की मरम्मत की और घर में कुछ और तोड़-फोड़ को ठीक करना होता है उसकी भी, तो वो घर की ज़रूरतें हैं। तो इस तरह से हम अपने अनुसार घर में चेंज करते रहते हैं। एक तो वो हो गया है। तो ये काम सब करने के लिए एक दूसरे पर निर्भर भी रहते हैं, हमें किसी बाहरी सदस्य की भी मदद लेनी पड़ सकती है। तो ये ज़रूरतें परिस्थिति पर ही निर्भर करती है। फिलहाल आप उत्तर में इतना लिख देंगे तो काफ़ी है। घर की ज़रूरतों तथा घर के सदस्यों की ज़रूरतों जैसे ये हमने लिखी हैं के लिए घर के लोग अलग-अलग सदस्यों पर निर्भर होते हैं। तो इस तरह से ये दिन 35 और 36 की वर्कशीट का हल है। अगर आपको इस वीडियो में कुछ गलत लगा है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। वैसे तो जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके सही करने की कोशिश की गई है। वीडियो को आप ध्यान से देखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।